हमारा यंतर दियार है और देखते हैं कैसा काम करता है चला दिपू कर दो अंदर से बटन ओन और यह जो ग्रेंडर ना मैं यहां पैसे बांद दूँगा ताकि यह उपर से इसको में होल्ड कर सकूंगा और आपको दोस्तों जो है नदी की अवाज भी सुनाई दे जोगी प्यारी सीना विद्ध करने कर दो आप कर दो खाना है कि अश्क गारी बेवी क्या खा रहे हो अब की रोटी कर रहे हो आप कि आ अश्या बनाया है लंच में कडी चावल बन गया बस अब अब मिर्चि और धनिया लेओ कड़ी है तयार मिर्ची द्धनिया आप डालो उपर से मक्य की रोटी आई इसको बनाई पर हरी मिर्च और द्धनिया ले आते हैं नहीं हरी मिर्च तो बहुत सारी लगी और था विभ पिछे करने से तो और नहीं और फांपे तो भाई भूछ सारी यह देखो यह देखू भाई छे आठा जो है खटी लगी हूई है अधनिया तो नहीं बचा भई दनिया अब इतनी बसाथ होई ना वह इतनी बसाथ हुई तो धनिया तो हो गया खराब कि यहलो मेडम यह लीजिए अधर बहुत अची है अध्या ना लुगल हरी हरी टमाटर ना सारे खरा लेते हैं एक तो यह लाल वाला और एक अधर होने वाला है यह अर्य कि बड़ा वाला भी तोड़ लेता है जिकितने सारे हो गए इस इतने कितने मिल रहे हैं आज कर आपधिए और दिली में 200 रुपे किलो मिल रहे हैं तो नोट बैड काफी टमाटर होगे हमारे पास भाई स तोड़ने पड़ रहे हैं लाल का वेट करें ना वह जाकर खराब जाते हैं यह देखो यह देखो यह देखिए ब्लैक हो गया नहीं यह एसी देखो ना किड़ा लग जा रहे हरे में लग जा रहा है कि पहले मुद्ध साफ था और आप दिखो बादली बादल हो गया है तो मैंने किया कि कल यूट्यूब वीडियो देखी और उसमें दिखा मैंने कि बंदे ने ग्राइंडर यूज करके ना ग्रास कट रबना है बहुत कोशिश करते हैं अम्हें अभी काम आ जाएगा और वैसे जो ग्रास कटिंग मशीन था भी वहुत महेंगी महेंगी है चार-पांच जार से स्टार्ट होगी और काफी महेंगी महेंगी है यहां जाएंगे बागते हो यह ना जैसे पतला मेंने को बारिश हो रही है और यह आई मैंना उड़ती हुई हलकी हाँ तेर हो जागी यार अलकी है पर पर फोगई 2 मिट के लिए मम्मा इज़ दो गई नहीं कि हला जाए आप तो ख़ड़ो जाप पुतर तो बला हो गया अच् कि मैंनों की छुट्टिया तो बही मैंनों को तंक किया जाए नहीं मैं क्यों भगों कप्ड़ों के लिए ना भी जाते ना फिर देखते दुबारा दुलवाती आपसे एक तर दी मुश्किल से कपड़े सुखते आज कल बर सातों में सुखते ही नहीं है चाहे वाशिंग मश आज है हमारी चुट्टी बई मैंने चुट्टी तो इसलिए चुट्टी तो मैंना बनाइगी शाम बड़ी से स्नेक्स और हमाराम से खाएंगे वह बताओ क्या खाने कुछ भी खाना ना कार से कि बारिश आगी है तो मैं आगया हूं कमरे के अंदर अपने बिल्कुल भी जो मैं घर पर नहीं कोश्च मत करना अपना अगर आपके वास घर में पढ़ाए ना आप भी आप इसको बना लाए अगर आपने पहले वीडियो दिखी होगी तो आपको पता होगा मागर एफिजेशन इंजिनियर्स भाई मैं पहले जो है देली में काम करता था मेरे मेरे पिताजी के साथ तो मुझे जो ग्रेंडर चलाना आता है तो मैं इसको यूज कर रहा हूं नहीं तो यह बहुत यहांसे तो इसको चलांगे हुआ इसको बांद देते हैं इसको पान दिए इसके आर्पेम इतने हमें हओते हैं लेट इन शटैट करूंगak और इसको जो है वह द्रेक्ट यूज निकरने बाला इसके लिए मैं पर लगाऊंगा और फिर जो है इसको पहले से स्टाट करके वायर राके फिर ओन करूंगा यह लेक्ट आवे स्टिक अब देख रहे हैं यहां से स्लांट है और ऐसे लंबा सा हो जाएगा अब क्या तो दिक्कत नियुकु आएं लूज होगा ना और दोस्तों हलका हो रही है बारिश और देखो बैं हमारा यह अंतर त्यार है और देखने वह िंभली कैसा काम करता है वह तक नहीं करता है जो पर दो अन्दर से बनोन को कि ऊज़्व करने को थे त्यार रहे हैं आए ज़स च और आई दोस्तों हमारा यह नतर कुछ रखतक काम याब तो हुआ है वही मैं दिखाता हो आपको देखो पहले से इसने घास तो काटी है यह देखिए दोस्तों यह कटी है हलकी हलकी है पहले आप देखेंगे ना तो पहले ही इतनी उची थी यह देख रहे हैं इस सरफ अब हमें जो हाट के अबल टाय लगानी पड़ेंगे इसमें भी बेले जो है ना चटों से रटक के जो है नीचे आने लगी है उपर चड़के सच्थ से और यह दो अब नीचे आना चालोगी है बालनों को दोस्तों पर जुंडी खटा और रुख है बादली बादल रुखें उपर और यह देखे जो है ना भी यह जाड रुग गया है बहुत सारे और नदी का विव जो है यह जाड जो है काटना पड़े गया है तो भाई शाम का हो रुख है मोसम और अभी बच रहे हैं संद का यहाड और आपको दोस्तों जो है बई नदी की आवाज यहाज सी ना बधी के ना करें डैंडर से कटर बनाना मतब और यह जो बयोवत ही मतब बहुत ही रिस्की है इसे घर में बिल्कुल भी ना बनानी कोईश्च करें तो ठीक है दोस्तों कल फरी मिलेंगे आप लोगों से तब तक के लिए बाई